सो गाइस, इस वीडियो में हम Amoebic dysentery के pathogenesis के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि Amoebic dysentery होता क्या है। देखिए, वो कॉजेटिव एजेंट जो डिसेंट्री कॉज करे, तो इसमें कौन सा कॉजेटिव एजेंट है? Entamoeba histolytica. Entamoeba histolytica dysentery cause करता है, ओके। तो इसलिए हम इसको बोलते हैं Amoebic dysentery. डिसेंट्री क्या होता है? डायरिया प्लस ब्लड, ठीक है। तो डायरिया में ब्लड प्लस म्यूकस आ जाए, ओके, तो उसको बोलते हैं डिसेंट्री, ठीक है। तो एंटामीबा हिस्टोलाइटिका ने डिसेंट्री कॉज किया है और जिससे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इन्फेक्शन होते हैं, ठीक है। तो ये जो Amoebic dysentery होता है ये स्प्रेड कैसे होता है? इसका जो मेन रूट होता है स्प्रेड होने का वो होता है contaminated food and water along with faecal oral route. तो इसके थ्रू ये Amoebic dysentery स्प्रेड होता है। देखिए, जब कोई भी व्यक्ति कंटामिनेटेड फूड और वाटर को कंज्यूम करता है जिसमें जो एंटामीबा हिस्टोलाइटिका है उसका सिस्ट हो, ओके, तो वो जब कंज्यूम करता है तो वहाँ से वो स्टमक को क्रॉस करते हुए इंटेस्टाइन में आता है, ओके। तो देखिए, जब उन्होंने कंज्यूम किया था तो वो एक मैच्योर सिस्ट था, ओके, मैच्योर सिस्ट को कंज्यूम किया। जब वो इंटेस्टाइन में पहुंचता है तो वो सिस्ट कन्वर्ट हो जाता है ट्रोपोजॉइड में, ओके। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है समझने वाली, ओके। तो ट्रोपोजॉइड में कन्वर्ट हुआ, ओके। तो ये जो अमीबा होता है ये क्या सिक्रेट करेगा, ओके, ये ट्रिप्सिन और पेप्सिन सिक्रेट करेगा। तो वो क्या कॉज करेगा? वो जो एपिथेलियम होता है, ओके, जो इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन का जो एपिथेलियम होता है उसको पेनिट्रेट करते हुए वो सबम्यूकोसा लेयर तक पहुंचता है, ओके। वहाँ से वो जो हाइलोयूरोनिडेस को यूज़ करके, ओके, ये पेनिट्रेटिंग फैक्टर है, ये और पेनिट्रेट करते हुए अंदर की ओर गया और उसने अल्सर कॉज किया, ठीक है। तो अल्सर कॉज करेगा तो उसमें क्या होगा कि ये कंडीशन एक क्रॉनिक फॉर्म में आ जाती है और इससे ब्लीडिंग होना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो जैसे मैंने बताया था कि लार्ज इंटेस्टाइन का काम क्या होता है, वाटर रीअब्जॉर्प्शन। तो इसने लार्ज इंटेस्टाइन को डैमेज कर दिया, ठीक है, तो वाटर रीअब्जॉर्प्शन हो नहीं पाएगा, तो इससे क्या होगा, डायरिया होगा, ठीक है। और यहाँ अल्सर हो चुका है तो यहाँ ब्लीडिंग हो रहा है, तो diarrhoea plus bleeding leads to the dysentery, okay. तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं कि एंटामीबा हिस्टोलाइटिका ने डिसेंट्री कॉज किया, तो इसीलिए इसका नाम है Amoebic dysentery.